नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में हम बात करेंगे World Wrestling Championship के 3 अक्टूबर के Results की, साथ ही साथ 4 अक्टूबर के Schedule की। जी हाँ, हम बताएँगे कि 3 अक्टूबर के दिन भारतीय Wrestlers का कैसा कैसा प्रदर्शन रहा, साथ ही उनके मैचेस के क्या क्या Results रहे और उसके अलावा जो 4 अक्टूबर यानी कि आज का Schedule रहने वाला है वो पूरा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में होगा ताकि आप टाइमली मैचेस इंजॉय कर पाएँ। बात करते हैं तो 2 अक्टूबर का दिन भारतीय Wrestlers के लिए कुछ अच्छा साबित नहीं हुआ था और उसी की तरह कल यानी कि 3 अक्टूबर के दिन भी भारतीय Wrestlers कुछ ज़्यादा कमाल नहीं दिखा पाए। कुछ Wrestlers थे जो अपने क्वालिफिकेशन राउंड्स में जीतने में कामयाब हुए, लेकिन वो भारत के लिए कोई भी मेडल नहीं जीत पाए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पंकज की। जी हाँ दोस्तों, पंकज कल एक्शन में नजर आए क्वालिफिकेशन राउंड में, जिसमें उनका मुकाबला था स्पेन के खिलाड़ी से और पंकज ने 4-3 से ये मुकाबला अपने नाम किया और प्री क्वार्टर फाइनल्स में वो जा पहुंचे। लेकिन प्री क्वार्टर फाइनल्स में पंकज को हार का सामना करना पड़ा। जी हाँ दोस्तों, पंकज का प्री क्वार्टर फाइनल्स में टर्की के खिलाड़ी से मुकाबला था, जहां पर पंकज हार गए और वहीं से ही बाहर हो गए। वहीं पंकज के अलावा रोहित भी अपना क्वालिफिकेशन राउंड जीतने में कामयाब हुए और प्री क्वार्टर फाइनल्स में वो भी जा पहुंचे, लेकिन प्री क्वार्टर फाइनल्स में रोहित का मुकाबला था रशिया के खिलाड़ी से, जहां पे रोहित को हार का सामना करना पड़ा और वो भी यहां से आगे जाने में नाकामयाब रहे। वहीं भारत की ओर से रविंदर कल अपना रेपचेज का मुकाबला खेलते हुए नजर आए, जहां पर उनका मुकाबला हुआ था बुल्गारिया के रेसलर से। वैसे तो बुल्गारिया के खिलाड़ी 8-2 से आगे चल रहे थे, लेकिन अंतिम समय पर रविंदर ने बाय फॉल ये मुकाबला अपने नाम कर लिया और वो ब्रॉन्ज मेडल मैच में जा पहुंचे। लेकिन ब्रॉन्ज मेडल मैच रविंदर अपने नाम नहीं कर पाए और अर्मेनिया के खिलाड़ी से उन्हें हार का सामना करना पड़ा और जो भारत को जहां से पहले मेडल की उम्मीद थी वो वहां पे खत्म हो गई। वहीं भारत के एक और रेसलर गौरव को भी हार का सामना करना पड़ा, जिन्हें अपने आप से काफी ज्यादा उम्मीदें थी इस चैंपियनशिप में, लेकिन वो क्वालिफिकेशन राउंड में ही बाहर हो गए। उनका मुकाबला मंगोलिया के रेसलर से था, जिन्होंने 10-0 से गौरव को बुरी तरह इस मुकाबले में हरा दिया। अब बात करते हैं 3 अक्टूबर के आखिरी मुकाबले की, जो कि था पृथ्वीराज पाटिल का। जी हाँ दोस्तों, क्वालिफिकेशन राउंड में उन्होंने भी जीत हासिल की थी, जिसकी वजह से वो प्री क्वार्टर फाइनल में जा पहुंचे थे, लेकिन पृथ्वीराज को भी प्री क्वार्टर फाइनल्स में हार का सामना करना पड़ा और वो भी यहीं से इस चैंपियनशिप से बाहर हो गए। यानी कि इस चैंपियनशिप में अब तक भारत के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा खासा सामने नहीं आया है, कोई भी रेसलर कुछ ज़्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करने में कामयाब नहीं हो पाया। लेकिन देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में कैसा प्रदर्शन रहने वाला है भारतीय Wrestlers का। तो चलिए अब बात करते हैं चार अक्टूबर के Schedule की। तो मुकाबले दो बजे से शुरू हो जाएँगे, जिसमें होने वाले हैं सत्तर किलो, सत्तानवे किलो मेंस फ्री स्टाइल के क्वालिफिकेशन राउंड्स। उसके बाद दो बजे से ही पचपन किलो और बासठ किलो वुमेन्स फ्री स्टाइल के क्वालिफिकेशन राउंड्स भी खेले जाएँगे। वहीं इन दोनों के अलावा दो बजे से ही सत्तावन किलो, पैंसठ किलो, उनासी किलो और बानवे किलो मेंस फ्री स्टाइल के रेपचेज राउंड्स होंगे। और आखिर में बात करते हैं तो काफ़ी ब्रेक के बाद रात को सवा आठ बजे से दोबारा से मुकाबले शुरू हो जाएँगे, जो कि रहने वाले हैं सत्तर किलो, सत्तानवे किलो मेंस फ्री स्टाइल के सेमीफाइनल्स के मुकाबले। वहीं इसके बाद अगला मुकाबला खेला जाएगा सवा आठ बजे से ही, जो कि रहने वाला है पचपन किलो, बासठ किलो वुमेन्स फ्री स्टाइल के सेमीफाइनल्स। और आखिरी मुकाबले साढ़े नौ बजे से शुरू होंगे, जो कि होंगे सत्तावन, पैंसठ, उनासी और बानवे किलो के मेंस फ्री स्टाइल फाइनल्स के मैचेस। तो ये था चार अक्टूबर का कंप्लीट Schedule. उसके अलावा तीन अक्टूबर के भारतीय Wrestlers के मैचेस के सारे Results. मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही ऐसी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा आगे इस चैनल को फॉरवर्ड करें ताकि वो भी इसको सब्सक्राइब कर पाए। तो चलिए, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you everyone.